नमस्कार दोस्तों, मैं colonel Ajay, CEO Ajay astro money Guru dot com से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 17 सितंबर सन 2021। दोस्तों, आज के इस विशेष एपिसोड में हम चर्चा कर रहे हैं कृषि जिन्सों में होने वाली तेजी मंदी, stock market में होने वाली हलचल एवं बुलियन मार्केट में क्या संभावनाएं बनेगी। सबसे पहले राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान। भारतीय ज्योतिष में 12 राशियों को चार तत्वों में डिवाइड या विभाजित किया गया है: अग्नि, पृथ्वी, वायु एवं जल। अग्नि तत्व की तीन राशियां 1, 5, 9 मेष, सिंह और धनु राशि आज आपके लिए दिन अच्छा रह सकता है, लाभ कमाने की स्थिति में रह सकते हैं। 2, 6, 10 पृथ्वी तत्व की राशियां, अतिरिक्त सावधानी आपको रखनी चाहिए, लेकिन कुल मिला के आज की स्थिति सकारात्मक रहने की अधिक संभावना है। 3, 7, 11 मिश्रित रुख की तरफ इशारा कर रहा है। 4, 8, 12 यानी कर्क, वृश्चिक और मीन राशि आपके लिए दिन आज अच्छा रह सकता है, लाभ कमाने की स्थिति में आज आप रह सकते हैं। दोस्तों, ये था राशियों के आधार पर आपका नफा नुकसान। अब कृषि जीन्स के अंदर क्या संभावनाएं बन सकती हैं। आज गवार सीड में बड़े उतार चढ़ाव की संभावनाएं बन सकती है। गौरतलब है कि पिछले 2 से 3 दिन के अंदर गवार सीड के अंदर बड़ी उठक-पटक देखी जा रही है। दक्षिण पश्चिम मानसून में अब तेज बरसात की संभावनाएं अधिक प्रबल बनती जा रही है। आपको याद होगा दक्षिण पश्चिम मानसून के ऊपर हमने आपको अग्रिम अलर्ट भी दिया था जब मार्केट, आ, मानसून के आने से पहले आपसे यही आपको इतला दी थी, विश्लेषण किया था कि साउथ वेस्ट मानसून सितंबर माह में भी तेज गति से एक्टिव रहेगा और ये अक्टूबर तक एक्सटेंड यानी बढ़ सकता है। आने वाले 3 से 4 दिन के अंदर तेज बरसात की किस के की संभावनाएं बन रही हैं। आगामी 1 या 2 माह में प्याज के दामों में तेज बढ़ोतरी होने की संभावनाएं बन रही हैं। गौरतलब है कि पिछले साल भी आपको याद होगा कि अक्टूबर नवंबर के अंदर ज़बरदस्त प्याज की, के दामों में बड़ी तेज़ी दर्ज हुई थी। यद्यपि सरकार ने 2 लाख टन प्याज का बफर स्टॉक जमा कर रखा है, जो कि प्याज के बढ़ते दाम, दामों पर अंकुश लगाने के लिए एक अच्छा प्रयास है। अब देखना है कि स-, सरकार के इस प्रयास का कितना सकारात्मक फल उपभोक्ताओं को मिल पाएगा। दलहन बहुत महत्वपूर्ण है। आपको याद होगा चने के ऊपर जब स्टॉक लिमिट लगी थी और ncdex के अंदर वायदे बाजार वायदे पर रोक लगी थी और चना बुरी तरह से पिटाई खाता, 4500 से नीचे के भाव चने के अंदर देखे गए थे, 4200 तक का नीचे चना हाजिर बाजार में देखा गया था। उस वक्त भी हमने आपको यही कहा था कि ये गिरावट संभवतः टेम्परेरी गिरावट चने के स्टॉक और चने के, के ग्रह स्थिति अनुसार चने में बड़ी कमजोरी की संभावनाएं संभवतः नहीं है। धैर्यशील कारोबारी या धैर्यशील किसान चने के को आगामी कुछ समय के लिए रोक सकते हैं, इसमें तेजी की संभावना बनेगी। देखिए, चने ने लगभग निचले स्तर से एक हज़ार रुपये की बड़ी तेजी दिखा दी है। चने के अंदर अगर आने वाले समय के अंदर मजबूती की संभावनाएं भी बन सकती है। दोस्तों, कपास खली एवं कपास बहुत महत्वपूर्ण फसल है भारतीय कारोबारी एवं किसानों के लिए। बहुत बड़े इलाके के अंदर कपास का उत्पादन होता है, चाहे वो दक्षिण भारत हो या मध्य भारत या फिर महाराष्ट्र का इलाका हो। कपास खली एवं कपास के अंदर आने वाले एक से डेढ़ महीने के अंदर मजबूती की संभावनाएं बन रही हैं। गौरतलब है कि कपास के अंदर बड़ी गिरावट पिछले कुछ सप्ताहों में देखी गई थी और इसका बड़ा खुलासा हमने all India oil seed association का एक विशेष अधिवेशन जो 4 सितंबर सन 2021 को इंदौर में आयोजित किया था, वहां पर देश के लगभग सभी बड़े कारोबारी, मार्केट विशेषज्ञ एवं बिजनेस टीवी चैनल्स के प्रतिनिधि मौजूद थे। उस वक्त भी हमने यही कहा था कि सितंबर माह के तीसरे या चौथे सप्ताह से धीरे-धीरे कपास, कपास खली एवं कपास कॉटन सीड oil के अंदर धीरे-धीरे तेजी की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता और साउथ वेस्ट मानसून के अंदर अब तेजी यानी तेज बरसात होगी। कुल मिला के फाइनेंशियल astrology के माध्यम से ये अग्रिम विश्लेषण आपके लिए प्रस्तुत किया जा रहा है। गौरतलब है, share bazar हो या फिर Commodity बाजार, कृषि जीन्स, बुलियन, फाइनेंशियल astrology और फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर आपको अग्रिम अनुमान हम हर रोज इस शो के माध्यम से देते हैं। लेकिन याद रखिएगा, ये शो महज एक एजुकेशनल पर्पज और फाइनेंशियल astrology के विश्लेषण तक को आप तक पहुंचाना मात्र है। कोई भी व्यापारिक निर्णय लेने से पहले आप स्वयं का अध्ययन, विश्लेषण से बात कर सकते हैं। हानि या नफा नुकसान का कोई भी जिम्मेदारी चैनल की या फिर हमारी बिल्कुल नहीं होगी। दोस्तों, ये था कृषि जिन्सों पर आज का अपडेट। अब share bazar के अंदर क्या संभावनाएं बन सकती हैं? दोस्तों, आपको याद होगा हमने पिछले हमारे लगातार एपिसोड में सरकारी क्षेत्र की कंपनियों में खासकर केमिकल, ऑटोमोबाइल स्टॉक्स के अंदर आपको तेजी की अग्रिम विश्लेषण दिया था, जो कि सत्य साबित होता देखा गया। आज भी आप मारुति उद्योग या करेक्शन मारुति सुजुकी पे नजर रख सकते हैं। इसके अतिरिक्त केमिकल स्टॉक्स के अंदर भी तेजी बन सकती है। गेल यानी गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया पे भी आप नजर रख सकते हैं। याद रखना दोस्तों, आईटीसी के ऊपर भी हमने एक अपडेट दिया था। आईटीसी आज भी मजबूत नजर आ रही है, उस पर भी आप नजर रख सकते हैं। लेकिन टाइमली प्रॉफिट बुक करना निहायत ही जरूरी है यदि आप छोटी अवधि के व्यापारी या कारोबारी हैं। अब बुलियन, नॉन एग्रो कमोडिटीज के अंदर कल बुलियन यानी सोने चांदी के अंदर एक बड़ी गिरावट दर्ज हुई और लगभग ढाई हजार से अधिक पर केजी सिल्वर के अंदर बड़ी गिरावट देखी गई। अब क्या संभावनाएं बनती है? आज आप बुलियन यानी चांदी के अंदर निचले स्तरों पर बाउंस बैक होने की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। इसके अतिरिक्त कॉपर के अंदर यानी तांबे के अंदर भी आप नज़र रख सकते हैं, इसके अंदर भी तेजी की संभावना या मजबूती के लक्षण नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगता है इस पे अपनी राय अवश्य दीजिए। कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपने कमेंट्स अवश्य लिखिए। दोस्तों, फाइनेंशियल astrology सदियों से हमारे देश की एक विशेष परंपरा रही है। हमारा उद्देश्य भारतीय परंपराओं को, भारतीय रहस्यमय विद्याओं को प्रमोट करना और पूरे विश्व में उसकी ताकत से को रूबरू कराना है। इसमें मैं आप सभी का सहयोग एवं आशीर्वाद की आपसे दरखास्त करता हूं। आप अपने इष्ट मित्रों को इस प्रोग्राम को अवश्य आगे फॉरवर्ड करें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। All the very best, good luck, happy trading.